दोस्तों आपने भी paytm postpaid से आपने लोन ले लिया है, लेकिन आप उसको पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं। उसके लिए बहुत ही कंफ्यूज हैं कि आपको पेमेंट ये कैसे करना है, कहाँ से करना है, क्या इसका कोई लोन नंबर होता है या आप किसी बैंक एजेंट के माध्यम से होगा या किसी सीएससी के माध्यम से होगा या किसी जनसेवा केंद्र से ये पेमेंट आपको पे करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स इसके लिए आप कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइए, आपको हम बताएंगे कि आपका ये पेमेंट आपके पेटीएम ऐप से ही पेमेंट करना है, कैसे करना है वो हम आपको बता देते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आप वीडियो पे बने रहें, पूरा फुल एंड तक वीडियो देखिएगा, जिससे कि कोई भी स्टेप आपका मिस ना हो, जिससे कि आप अपना पेटीएम का जो paytm postpaid का जो पैसा है आप उसको अच्छे से पेमेंट कर पाएं और कोई भी कंफ्यूजन, कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करके रखिएगा, जिससे कि हमारी आने वाली हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फोन के होम स्क्रीन पे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, पेटीएम ऐप को ओपन कर लेना है। और पेटीएम ऐप को जैसे आप ओपन करेंगे तो फ्रेंड्स थोड़ा सा आप नीचे जाइएगा तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा paytm postpaid का ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि लोन एंड क्रेडिट कार्ड्स में यही ऑप्शन मिल जाएगा paytm postpaid का। तो सिंपल इसी को ओपन कर लेना है। जैसे आप इसको ओपन करेंगे फ्रेंड्स तो ये ओपन हो जाएगा और ओपन होने के बाद सबसे ऊपर आपका जो अवेलेबल बैलेंस होगा वो आपका शो कर जाएगा। जो आपकी लिमिट होगी वो हमारी है 6000 रुपए की, अवेलेबल बैलेंस अभी 508 रुपए 50 पैसे। अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको नीचे जाना है, यहाँ पे लिखा है प्रोसीड टू पे। तो आपको क्या करना है, प्रोसीड टू पे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो अब यहाँ पे जो हमारा ड्यू अमाउंट है वो 5491 रुपए है, यानी कि 5491 रुपए 50 पैसे ही हमारा ड्यू पेमेंट है। लेकिन अगर आपके पास इतना बैलेंस नहीं अवेलेबल है तो आप इसको कम भी पेमेंट कर सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, यहाँ पे आप क्लिक करके इसको एडिट कर लीजिएगा। जितने रुपए भी आप इसको पेमेंट देना चाहते हैं वो आप पेमेंट कर सकते हैं। जैसे कि अब हम यहाँ पे 500 रुपए इसका पेमेंट करने वाले हैं तो 500 रुपए यहाँ पे लिख देंगे। और 500 रुपए लिखने के बाद यहाँ पे लिखा है नीचे पे वाला ऑप्शन, अगर आप ऊपर वाले पे क्लिक करेंगे तो सेटअप कर देंगे तो ये ऑटोमेटिकली भी आपका पेमेंट होने लगेगा, आपको पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। लेकिन हमको यहाँ पे ऑटोमेटिकली पेमेंट नहीं करना है, जो कि हमको मैनुअली ही अपना ये पेमेंट करना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, पे वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। जैसे यहाँ पे पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे जो हमारी बैंक्स ऐड है वो यहाँ पे लेकर आ जाएगा। आप क्या करना है, यहाँ पे पे लिखा है तो सिंपल पे आप पे पे क्लिक कर देना है। पिन मांगेगा तो यहाँ पे पिन हम अपना डाल के सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। फिर ये हमारा पेमेंट होना स्टार्ट हो गया है, जो कि प्रोसेस होने लगा है। आपको थोड़ा सा वेट करना है और ये पेमेंट हमारा सक्सेसफुली हो जाएगा, सिर्फ थोड़ा सा इंतजार करना है। फ्रेंड्स ये फाइनली हमारा पेमेंट हो गया है, जो कि इसकी डिटेल्स अगर हम देखना चाहें तो ये व्यू डिटेल्स लिखा है, यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। अगर ट्रांजेक्शन से रिलेटेड कोई भी इशू होता है, पेंडिंग चला जाता है या कोई अन्य इशू होता है तो आपको यहाँ से रिपोर्ट भी कर सकते हैं, जो कि नीड हेल्प वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करके ये कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स क्या करना है हमको, यहाँ पे होम वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और देखते हैं कि ये हमारा पेमेंट हुआ है या नहीं हुआ है। तो फ्रेंड्स इसके लिए क्या करेंगे, बैलेंस एंड हिस्ट्री वाले ऑप्शन पे भी जाकर हम यहाँ पे चेक कर लेंगे, जो कि 508 रुपए था, जो कि ये हमारा paytm postpaid वाला बैलेंस हो चुका है 1008 रुपए। ये लिमिट हमारी अवेलेबल हो चुकी है। अगर यहाँ से भी नहीं, अगर बैक करके हम यहाँ पे भी चेक कर सकते हैं, paytm postpaid वाले ऑप्शन पे भी अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी हमारा वही अमाउंट शो करेगा, जो कि ये यहाँ पे 1008 रुपए अवेलेबल हमारा है और शो कर रहा है। लेकिन जो हमारी लिमिट है वो 6000 रुपए ही है। ये हमारी तभी इंक्रीज होगी जब हम इसका पूरा पेमेंट फाइनल कर देंगे, उसके बाद इसके बढ़ने के चांसेस हमारे हो सकते हैं, बढ़ भी सकती है ये हमारी लिमिट, जो कि फ्यूचर में हमारे और भी काम आ सकती है फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स इसके एक्स्ट्रा चार्जेस के बारे में हम बात कर लेते हैं कि इसका एक्स्ट्रा चार्जेस अगर आप पेमेंट नहीं करते हैं तो इसके एक्स्ट्रा चार्जेस क्या लगेंगे और कब लगेंगे। तो इसके लिए नीचे जाइएगा, नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा आपका चार्जेस एंड फीस। तो चार्जेस एंड फीस पे जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे ये इसका समरी आ जाएगा, जो कि यहाँ पे बताया गया है कि 7 तारीख के पहले ही अपना जितना भी ड्यू पेमेंट है आप उसको मेंटेन कर दीजिएगा। अगर आप मेंटेन नहीं करेंगे तो आपके एक्स्ट्रा चार्जेस लगेंगे, जो कि इसके एक्स्ट्रा चार्जेस हैं यहाँ पे लिखा है आउटस्टैंडिंग अमाउंट और लेट चार्जेस फीस यहाँ पे लिखा हुआ है। तो फ्रेंड जैसे कि 100 रुपए, 0 रुपए से लेकर 100 रुपए के बीच में अमाउंट आपका है तो आपका कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। अगर 101 रुपए से लेकर 250 रुपए के बीच में है तो 25 रुपए लगेगा। अगर 500 रुपए और 151 रुपए के बीच का अमाउंट अगर ड्यू है तो 50 रुपए लगेगा। ऐसे ही है आपकी कैटेगरी वाइज है। लेकिन फ्रेंड्स अगर आपके पास कुछ अमाउंट है और पूरा अमाउंट आपके पास अवेलेबल नहीं है तो जो आपके पास अमाउंट है वो आप पेमेंट कर दीजिएगा, जिससे कि आपका जितना बचा हुआ अमाउंट होगा सिर्फ उसी का एक्स्ट्रा चार्ज जिस कैटेगरी में आपका चार्जेस का कैटेगरी आएगा उतना ही आपका लगेगा। तो दोस्तों आप टाइम से आप इसका पेमेंट जरूर कर दीजिएगा। अगर आप टाइम से इसका पेमेंट नहीं करेंगे तो आपका जो एक्स्ट्रा चार्जेस है वो लगेगा। ऐसे आपका कोई भी चार्ज नहीं लगेगा अगर कोई भी चार्ज यहाँ पे नहीं लिखा हुआ। और दोस्तों अगर आप paytm postpaid का लोन नंबर जानना चाहते हैं तो वो भी हम आपको बता देते हैं। इसके लिए आप नीचे जाइएगा और नीचे जाने के बाद यहाँ पे लिखा है your loan account number, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे फ्रेंड्स ये सबसे ऊपर ही लिख के आ जाएगा लोन अकाउंट नंबर, और ये लोन नंबर से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope ये जानकारी आप अच्छे से समझ गए होंगे कि आप paytm postpaid का बैलेंस अगर आपने ले लिया है उसका पेमेंट कैसे करेंगे। इसके लिए कंफ्यूजन थी आपके पास, तो दोस्तों ये कंफ्यूजन आपकी दूर हो गई है कि आपको paytm postpaid का बैलेंस कब और कितना पेमेंट करना है, कैसे करना है, वो सारी इन्फॉर्मेशन हमने इस वीडियो में कवर किया हुआ है। आशा करते हैं जानकारी आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। अब आपकी कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगी। अगर कोई भी कंफ्यूजन है तो वीडियो को रिट्राई करके भी आप दोबारा से भी देख सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो एक लाइक जरूर करिएगा। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करके रखिएगा, जिससे कि हमारे आने वाली हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी। दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर।